दोस्तों नमस्ते, चैनल में आप सबका स्वागत है। फिर से जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग के रिगार्डिंग जो वीडियो बनाता हूँ उसमें एक और वीडियो बना रहा हूँ। तीस अक्टूबर तक जिनका सिलेक्ट हो गया है उनकी रीडिंग कर रहा हूँ। ये दूसरा वीडियो है, पांच कुंडलियाँ ऑलरेडी रीड कर चुका हूँ मैं और आज भी मल्टीपल कुंडलियाँ रीड करूँगा। आज चार्ट बना के रीड नहीं कर पाऊँगा बिकॉज मेरे को कुछ काम पड़ जा रहे हैं और मैं बिज़ी हो जा रहा हूँ और आगे शायद वीडियो भी ना बने फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग की ये थर्टी अक्टूबर वालों के लिए। तो अगर आपकी रीडिंग नहीं हुई है तो प्लीज़ पंद्रह नवंबर के लिए रिपीट लिख के अपना चैनल, मेरे चैनल का स्क्रीनशॉट, फ्रेश स्क्रीनशॉट लेके मुझे व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिए। जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है और आपने जहां पहले व्हाट्सएप ड्रॉप किया वहां ड्रॉप कर दीजिए। आपका पंद्रह नवंबर के बाद कोशिश करूंगा जी कि आपकी रीडिंग करने की। सिलेक्टेड कुंडलीज की रीडिंग होती है, आपको पता ही है, तो आज भी मल्टीपल कुंडलीज की रीडिंग होगी। जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं उनको यही बोलूँगा कि अगर आपको भी अपनी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवानी है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। सिलेक्टेड कुंडलीज की रीडिंग होती है, सुन लीजिएगा, सिलेक्टेड कुंडलीज की होती है। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट हुई तो आपकी पर्सनल रीडिंग दो सवालों के जवाब प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, पर मतलब आपकी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में। अगर आप पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं वो चार्जेबल होती है, इसमें फुल फ्लेज kundli reading होती है, उसके लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाना है तो सिर्फ व्हाट्सएप ड्रॉप करिए। व्हाट्सएप पे मैं आपको आप, आप प्रोवाइड कर दीजिए डिटेल, अपने दो सवाल और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर सिलेक्ट होता है तो रीडिंग हो जाएगी। रिपीट कर दीजिए जिनकी कुंडली सिलेक्ट नहीं हो पाई है अभी तक। बहरहाल आज जो रीडिंग करने वाला हूँ वो शुरू करते हैं। पहली कुंडली की रीडिंग करता हूँ मैं। उम्मीद करता हूँ जो कि आप लोगों को मल्टीपल कुंडली रीड करें तो आप, आप एक एक करके आप लोग सुनेंगे, बाकी मैं व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दूंगा डिटेल। सो, जो पहली रीडिंग है वो ऐश्वर्या की है। Aishwarya is twenty six plus. Aishwarya के दो सवाल हैं कि उनको government when should you get a job कब मिलेगी, नौकरी कब चाहिए उनको, गवर्नमेंट और प्राइवेट मिलेगी। ये दो, दूसरा सवाल ये है कि गवर्नमेंट मिलेगी या प्राइवेट मिलेगी। ऐश्वर्या आपकी महादशा देखिए, आपका कुंभ लगन है, एक्वेरियस लगन है आपका, और कुंभ लगन में आपका मून पहले घर में बैठा हुआ है जो कि छठे घर का ओनर होके पहले घर पे बैठा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हेल्थ से थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। हालांकि लगन में कोई भी प्लैनेट बैठता है तो वो नेगेटिव असर नहीं देता है, बट मून यहाँ पे सिक्स्थ हाउस का ओनर है तो थोड़ा असर तो ख़राब करेगा ही। तो यहाँ पे आपका हेल्थ से रिलेटेड थोड़ा सा आपको कंसर्न रहना चाहिए और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में शायद ये मदद करे मून। तो आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के थ्रू अगर कोई जॉब पकड़ना चाहती हैं तो उसके लिए आपके लिए मदद करे मून, उसमें कोई दिक्कत नहीं देगा ये मून। साइमल्टेनियसली अगर आप कह रही हैं जी गवर्नमेंट जॉब करना चाहती हैं या प्राइवेट जॉब मिलेगा आपको, देखिए ऐश्वर्या यहाँ पे ना एक प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ रही है, आपकी, आपका गुरु जो जिसकी महादशा चल रही है वो दो हज़ार इकतीस तक जिसकी महादशा चल रही है वो ट्वेल्थ हाउस में बैठा है, शनि के घर में बैठा है। हालांकि राशि परिवर्तन करिए दोनों प्लैनेट्स हैं, गुरु के घर में शनि है, शनि के घर में गुरु है, लेकिन गुरु दसवें घर पे डेबिलिटेटेड होते हैं, बारहवें घर में बैठे हैं जहाँ पे दस नंबर लिखा है।
तो दस नंबर पे गुरु डेबिलिटेटेड होता है। अगर आपको दिख रहा हो कागज़ पे तो यहाँ पे कुंडली पे देखिए गुरु यहाँ पे जो बैठे हैं बारहवें घर पे बैठे हैं आपके, ये देखिए ये बारहवें घर पे बैठे हैं और डेबिलिटेटेड बैठे हैं। तो ये जो डेबिली रफ वर्क है मेरा, मैंने इसको आज प्रॉपरली नहीं कर पाया हूँ। तो ये जो डेबिलिटेटेड गुरु बैठे हुए हैं यहाँ पे, इस कारणवश प्रॉब्लम यहाँ ये हो रही है कि आपको कहीं ना कहीं कोई और प्रॉब्लम्स है और उस कारण में कहीं फैमिली हेल्थ कहीं ना कोई प्रॉब्लम होती है, उस कारण में कंसंट्रेशन में दिक्कत होगी। तो जब तक गुरु की महादशा चलेगी तब तक ये दिक्कत रहेगी। गुरु के उपाय करिए। थर्सडे के दिन प्लीज़ थोड़े से येलो चीज़ों का डोनेशन और आ, कहीं ना कहीं कुछ येलो चीज़ों से रिलेटेड प्रोवाइड करिए। और कोई भी जैसे आपसे किसी भी मंदिर में कि जैसे कोई सीनियर हो या जैसे मेरे जैसे एस्ट्रोलॉजर्स हो, तो उनको थोड़ा डोनेशन वोनेशन दीजिए। तो मतलब जो आपको वेलफेयर, आपका वेलफेयर करने के लिए या आपको गाइडेंस देने के लिए काम करें, उनको थोड़ा सा डोनेशन वगैरह करिए तो उसके लिए अच्छा रहेगा। मंदिर में आप डोनेट कर सकते हैं पंडित वगैरह को, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। और पीली चीज़ों का डोनेशन और पीली चीज़ों की आ, मतलब खाना पीना पीली चीज़ों का करिए थर्सडे के दिन। कोशिश यही करिए कि थर्सडे के दिन पीली चीज़ों का डोनेशन कुछ भी हो या खाना पीना पीली चीज़ों का करें तो उसमें आपका अच्छा है। जैसे आज थर्सडे है तो मैंने येलो पहन रखा है, हालांकि मेरा गुरु डाउन नहीं है लेकिन मैंने पहन लिया है तो हो जाता है, पहन लेता हूँ मैं ऐसे। तो आप भी कोशिश कर सकते हैं कि जितना हो सके येलो चीज़ों का डोनेशन मतलब यूज़ कर सकें। अब बैठ लेते हैं, बात कर लेते हैं देखिए अभी क्या चल रहा है। अभी गुरु में शुक्र की महा अंतर्दशा चल रही है। शुक्र के अंतर्दशा चलने के कारण और उसके बाद सूर्य की अंतर्दशा चलेगी। जैसे सूर्य और शुक्र आपके अच्छे बैठे हुए हैं। शुक्र आपका योग कारक प्लैनेट है, कुंभ लगन है आपका, कुंभ लगन में शुक्र योग कारक प्लैनेट होता है जो कि बहुत ही अच्छा है। तो शुक्र आपके चौथे अपने ही घर में बैठा हुआ है, चौथे घर में, तो ये काफ़ी पॉजिटिव है, ये बहुत अच्छा है। यहाँ पर शुक्र आपको अच्छा रिजल्ट है। आपने मुझसे सिर्फ सवाल जॉब का पूछा इसलिए मैं आगे का जवाब नहीं दूंगा। या जो कुंडली में कॉम्प्लिकेशन है या प्रॉब्लम्स है उसके बारे में नहीं बोल रहा हूँ मैं, लेकिन शुक्र यहाँ पे अच्छा है। गवर्नमेंट जॉब मदर के थ्रू या पेरेंट्स के थ्रू अगर आप मेहन अगर आप मेहनत कर रही हैं तो किसी के थ्रू जिनके आ, मतलब आपको सपोर्ट मिलेगा। सूर्य यहाँ पे आ, सातवें घर का ओनर होके पंच चौथे घर में बैठा हुआ है तो अपने से दस होके बैठा है, तो ये भी अगर देखा जाए तो सूर्य पॉजिटिव है। तो यहाँ से सूर्य सीधी दृष्टि आपके दसवें घर को कर्म के भाव को दे रहा है जो मंगल का है, तो आप कोशिश कर सकते हैं। मंगल भी पॉजिटिव बैठा हुआ है, सातवें घर में मंगल बैठा हुआ है, सूर्य के घर में बैठा हुआ है, तो ये देखा जाए तो आप कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो जॉब प्रोफाइल में अभी आपका शुक्र चल रहा है तो हो सकता है आप करना चाहें तो करें, लेकिन ये देखा जाए तो कहीं ना कहीं डुअलिटी दिखाता है जी कि बिजनेस भी कर सकती हैं आप, जॉब भी कर सकती हैं, ऐसा प्रोफेशन जहाँ पे आप दोनों चीज़ें कर सकते हैं, या ऐसा प्रोफेशन आपके फादर का हो जहाँ पे आप जाके फ्यूचर में आप काम कर सकती हैं। तो अब आपने प्राइवेट या गवर्नमेंट जॉब का पूछा है, बट यहाँ पे जो चीज़ें दिख रही हैं मैं उसके हिसाब से बोल रहा हूँ। ये भी हो सकता है जी कि फादर की कोई प्रॉपर्टी का बिजनेस है, लॉ का हो या कोई भी ऐसी चीज़ हो जो कंसल्टेशन से रिलेटेड हो, और फ्यूचर में आप उनके साथ लग उसको इंक्रीज़ करें, इन्हेंस करें, या अभी भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो।
तो इसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। कोशिश ये रहेगी कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम के थ्रू करिए, कोई ना कोई जॉब अगर आपको मिलनी है तो मिल जाएगी, क्योंकि अभी समय अच्छा है। शुक्र की जब तक अंतर्दशा चलेगी गुरु के अंदर, आपका करीबन थर्टी फोर्टी परसेंट पॉजिटिव रहेगा और शुक्र यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट देगा, क्योंकि योग कारक प्लैनेट है, भाग्य का नाइन्थ हाउस का भी मालिक है और चौथे घर का मालिक है, कन्वीनियंस का मालिक है और सातवें घर को, दसवें घर को देख रहा है, तो कहीं ना कहीं आपको इसमें बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। चार्मिंग पर्सनैलिटी कर देगा, नौक आप कॉम्पिटिटिव और मून आपका छठे घर का ओनर होकर लगन में बैठा है, हेल्थ को हो सकता है प्रॉब्लम दे या कुछ फैमिली में कोई डिस्प्यूट वगैरह, मतलब जो भी है ये सवाल चीज़ें हैं तो ये कर सकता है मून। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपको कहीं ना कहीं सक्सेस दिखाता है। शनि भी लगन का मालिक होकर बारहवें घर में, दूसरे घर में बैठा हुआ है, तो कम्युनिकेशन में भी अच्छा रहेगा लगन का मालिक। दिक्कत सिर्फ इतनी है जी कि जहाँ शनि बैठा है उसका मालिक कम डेबिलिटेटेड और उसी की महादशा चल रही है, इसलिए ये प्रॉब्लम है। तो इसको सॉर्ट आउट कर लीजिएगा, गुरु की, गुरु के वो कर लीजिएगा। और जॉब कब लगेगी, तो जॉब अभी लग सकती है और अभी ना लगे तो सत्ताईस के बाद लगेगी, छब्बीस के बाद लगेगी, एक साल का सूर्य की अंतर्दशा लगेगी, तब आप जॉब का ट्राई कर सकते हैं गवर्नमेंट जॉब का। अभी भी जॉब कोशिश करेंगे तो लगेगी, लेकिन मेहनत बहुत लगेगी। अगर जॉब में दिक्कत आ रही है तो फादर के साथ कोई बिजनेस या कोई ऐसा, ऐसी, ऐसा एजुकेशन लीजिए जिसमें ड्यूलिटी हो, कंसल्ट, कंसल्टेशन वाला काम जो हो, जिसमें दोनों काम कर सकते हैं, बिजनेस कम जॉब जो कर सकते हैं, जैसे डॉक्टर हो जाते हैं जो प्रैक्टिस भी कर सकते हैं और जॉब भी कर सकते हैं, इंजीनियर्स हो जाते हैं जो ये सब दोनों काम कर सकते हैं। या और, और आप कुछ काम ऐसा करिए जो सोशल वर्क से रिलेटेड हो या आप सर्विस सेक्टर, सर्विस करने में काम हो, उसमें आपको ज़्यादा अच्छा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि लगन यही दिखाता है। मून जब सिक्स हाउस का ओनर हो गया यहाँ बैठा है तो मेडिसिन लाइन में भी अगर जाती हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा, उसमें सर्विस करेंगी तो अच्छा रहेगा। ठीक है, तो ये आपका ऐश्वर्या जी रीडिंग है। अभी आप छब्बीस साल के, कोशिश करते रहिए, उम्मीद मत हारिएगा। ठीक है, सर्विस सेक्टर पे लेकिन ध्यान दीजिए, सर्विस पे ध्यान दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जुपिटर डेबिलिटेटेड होकर भी सर्विस दिखा रहा है आपको। ठीक है, आपको लोगों की सेवा करने में ही ज़्यादा अच्छा बेनिफिट मिलेगा और स्पिरिचुअलिटी की तरफ थोड़ा सा जाने की कोशिश करिए। ठीक है, तो ये मेरी रीडिंग थी अभी आपके लिए। दूसरी रीडिंग मैं करता हूँ। दूसरी कुंडली जो है ये अक्षित की है। अक्षित अभी सिर्फ बारह साल के, ग्यारह साल के हैं। इनकी मदर ने ये सवाल पूछा, शायद अक्षित के, मैंने शायद इन्हीं की कुंडली में आ, मतलब इनकी, इनकी एक, इनकी शायद सिस्टर भी हैं, उनकी भी रीडिंग करी थी शायद मैंने पहले। तो अक्षित की सिस्टर की शायद मैंने रीडिंग करी थी, उनके फादर ने पूछा था, इस बार शायद इनकी मदर पूछ रही हैं या फादर पूछ रहे हैं, जो भी है। तो आ, अक्षित ये सवाल इनके लिए सवाल इनके पेरेंट्स ने जो पूछा है उसके रिगार्डिंग पूछा है, देखिए अभी राहु की महादशा इनकी चल रही है, तो इन्होंने पूछा करियर चॉइसेस क्या होंगी और प्लानिटरी प्लैनेट कौन से स्ट्रॉन्ग है और कौन से वीक है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम सवाल है। तो जो उनकी डॉटर के लिए पूछा था इन्होंने, मेरे को जितना ध्यान आ रहा है उतना ही वही वही सवाल यहाँ पे ये अपने सन के लिए पूछ रहे हैं। मैम ऐसा है कि पहले प्लानिटरी कंडीशन पूछ लेते हैं कि कौन से स्ट्रॉन्ग है कौन से वीक है। चार्ट मैं नहीं दिखा रहा हूँ, फिर से कह रहा हूँ क्योंकि इस बार मेरे पास टाइम नहीं रहा। तो ऐसा है कि आपका कैंसर लगन है आपके बेटे का, कैंसर लगन का होकर मून आठवें घर पे बैठा है, शनि के घर पे बैठा है, अच्छा नहीं बैठा तो मून तो वीक है, लगन वीक है। मून का कुछ आपको उपाय करना पड़ेगा, मून का उपाय आप करिए तो बेहतर रहेगा। मून के लिए आप कुछ भी डोनेट करिए। शनि के घर पे बैठा है तो डॉग फीड करिए, दूध पिलाइए कुत्तों को, और गाय को फीड करिए, गौ माता को फीड करिए, भगवान शिव का आराधना करिए और उनको भी बोलिए, बच्चे को भी अगर बैठता है तो भगवान शिव की आराधना करने के लिए बोलिए। महामृत्युंजय का जाप करने के लिए ज़रूर करिए, उनको करवाइए। अगर वो नहीं करते तो घर पे महामृत्युंजय का जाप घर पे साउंड प्ले करिए, महामृत्युंजय महामृत्युंजय का जाप का साउंड प्ले करिए, शिव की आराधना का जो भी पूजा है वो करिए, क्योंकि मून यहाँ पे डाउन है, अच्छा नहीं है। हालांकि मून को छठे आठवें का दोष नहीं लगता यहाँ पे, लेकिन ये शनि का घर है और मून शनि के घर में खुश नहीं रहता, तो ये कहीं से भी मेरे को पॉजिटिव नज़र नहीं आता। बीस परसेंट पॉजिटिव होगा कि सडन गेन कहीं से कुछ दे दे, लेकिन ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। लेकिन एक अच्छी बात है, आपकी महादशाओं में कभी भी अभी मून आने नहीं वाला। लास्ट का महादशा है, बहुत आगे है अभी राहु, उसके बाद गुरु, फिर शनि, फिर बुध और फिर केतु और फिर उसके बाद आगे चलता रहेगा। तो अभी कई जी, जी, जीवन का काफ़ी पड़ाव निकल जाएगा। लेकिन जब जब मून आएगा, लगन को अगर आप स्ट्रांग नहीं करेंगी तो दिक्कत होगा। तो स्ट्रांग मून मून की मून वीक है, शनि ठीक ठाक है, मंगल ठीक है, अच्छा है, तीसरे घर का मंगल अच्छा होता है, लेकिन शनि के साथ बैठा है तो थोड़ा सा कॉम्प्ली यहाँ पे स्ट्रगल बढ़ा देगा और परेशान करेगा इंसान को स्ट्रगलिंग में। हेल्थ से भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम देगा क्योंकि शनि के साथ बैठा हुआ है। शनि यहाँ पे सातवें और बारहवें आठवें घर का मालिक होकर तीसरे घर में बैठा है, ऑब्वियसली शादी में कहीं ना कहीं और फैमिली में मतलब स्ट्रांग नहीं है ये। तो शनि मतलब शनि स्ट्रांग है लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ठीक है। अब पॉजिटिव बात कर, सूर्य भी तीसरे घर में बैठा है, बुध के घर में, बुध लगन में बैठा है, तो ये ठीक है। सूर्य तीसरे घर में बैठा है, ठीक है, पॉजिटिव ना सही न्यूट्रल ज़रूर है। अपनी अंतर्दशा महादशाओं में न्यूट्रल रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। अगर आप पर्स, अगर उसकी बात करें तो पर्सनल रीडिंग जब आप कभी करवाएं तो उसमें बता सकता हूँ क्या कैसे पॉजिटिव रहेगा, कैसा नेगेटिव रहेगा। अभी के लिए न्यूट्रल है। पॉजिटिव पॉजिटिव प्लैनेट्स में शुक्र पॉजिटिव है, चौथे घर का मालिक है और आयुष का मालिक है, मतलब इलेवेंथ हाउस का ओनर होके और फोर्थ हाउस का ओनर होके शुक्र इलेवेंथ हाउस में खुद की राशि में बैठे हुए हैं, बहुत ही अच्छा है। गुरु के साथ बैठे हुए हैं और केतु के साथ बैठा है। केतु अगर इलेवेंथ हाउस में बैठा तो ज़बरदस्त पैसा देगा, गुरु के साथ बैठा तो और ज़बरदस्त पैसा देगा। और गुरु भाग्येश भी है और छठे घर के मालिक है, तो भाग्येश लेके चलते हैं हम इसमें, क्योंकि भाग्येश का मालिक होके गुरु और छठे घर मतलब कॉम्पिटिटिव और कहीं से भी डिस्प्यूट वगैरह से लेके मालिक होके गुरु अगर ग्यारहवें घर में बैठे तो आपके लिए बेनिफिशरी, आपके बेटे के लिए बेनिफिशरी होगा।
ये पॉजिटिव रहेगा। केतु अच्छा रहेगा, केतु भी अच्छा ज़बरदस्त पैसा देगा। शुक्र और केतु और गुरु अगर तीन घर में, तीनों अगर आयुष के घर में बैठे, तीन प्लैनेट कंजंक्शन करके बैठे हैं तो काफ़ी अच्छा पॉजिटिव है। राहु की दृष्टि पड़ रही है पंचम घर से, तो कहीं ना कहीं Rahu is not positive. Rahu की महादशा भी चल रही है तो कहीं ना कहीं एजुकेशन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आने के चांसेस हैं। अब बात कर लेते हैं कि करियर और चॉइस कैसी रहेगी, करियर चॉइस क्या होनी चाहिए। देखिए लगन में मंगल बुध बैठे हुए हैं और चंद्र की राशि है। मन तो भटकाव में रहेगा क्योंकि मून एट हाउस में बैठा है, शनि की राशि में बैठा है, मन तो परेशान रहेगा, चंचल रहेगा थोड़ा सा, और हो सकता है कहीं ना कहीं डिप्रेशन में चला जाए और ऐसा आदमी बच्चा कहीं ना कहीं फ्यूचर में जाके कल्ट नॉलेज की तरफ जाता है, जाने की कोशिश करता है। इसके अलावा बुध यहाँ बैठे हुए हैं और शनि आप लोग शायद वो पसंद ना करें अभी, और आप लोग शायद उस टाइम को अभी समझ अभी ना अभी वो करें, लेकिन ये ये पॉसिबिलिटी है फ्यूचर में ज़रूर। वो फ्यूचर में जब इंसान बड़ा हो जाता है तो अपनी चॉइसेस खुद में बना लेता है। तो अभी के लिए अगर आप अपने करियर चॉइस के हिसाब से पूछना चाहती हैं तो मैं यही बोलूँगा जी कि बुध लगन में बैठा हुआ है और शनि सातवें घर का मालिक है और कर्मेश का मालिक मंगल है। तो अगर आप चाहें तो इनको अभी राहु की महादशा चले 2031 तक, तो एजुकेशन में कहीं ना कहीं डिस्प्यू प्रॉब्लम रहेगा, लेकिन शनि की दृष्टि है तो कहीं ना कहीं यहाँ पे अगर आप फादर से या कोई बिजनेस में ऐसा डाल दें या लिटिगेशन में डाल दें, एडवोकेसी में करें तो अच्छा रहेगा। प्रॉपर्टीज़ में भी कोई काम करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मंगल मंगल यहाँ पे देखा जाए तो पंचम में पंचम पा, पाँचवें घर का मालिक और दसवें घर दसवें घर का मालिक और तीसरे घर में बैठा है। तो एजुकेशन में कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वगैरह करने में कहीं कहीं गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अगर कुछ करने की कोशिश करता है, चाहे कम्युनिकेशन रिलेटेड हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बुध लगन में बैठा हुआ है तो कहीं कम्युनिकेशन रिलेटेड कोई गवर्नमेंट जॉब करने की कोशिश करता है तो ये अच्छा रहेगा, आप लोगों को बेनिफिट देगा, ये बुध उनको बेनिफिट देगा। या लिटिगेशन में चला जाए तो भी अच्छा रहेगा। तो या कहीं कोई आर्मी रिलेटेड कोई एजुकेशन लेता है या कोई डॉक्टर एजुकेशन ऐसा ले, मेडिसिन लाइन से भी ले सकता है एजुकेशन। हाँ, सूर्य बैठा है, बुध भी अच्छा लगन में आठवें घर में, हाँ तो डॉक्टर भी ये कोशिश कर सकते हैं, अगर मेडिकल लाइन पे भी जाते हैं तो कोशिश कर सकते हैं। अभी हो सकता है हिकअप्स हो एजुकेशन में, लेकिन वो हिकअप्स धीरे धीरे राहु वो करेगा, क्योंकि मंगल के घर में राहु अच्छा फल नहीं देता, लेकिन पाँचवें घर में बैठा हुआ कोई भी प्लानट खराब रिजल्ट नहीं देता है। तो राहु पंचम घर में फिर भी कोई ना कोई डिस्प्यूट प्रॉब्लम्स देगा, पर्सन कुछ करके लाइफ में कोई ना कोई डिफ़िकल्टीज देगा, लेकिन समहाउ ये आ, निकल जाएंगे। और अगर डॉक्टर या लिटिगेशन में डालते हैं जहाँ कॉम्युनि और कुछ ऐसा काम जो कम्युनिकेशन से रिलेटेड हो तो वहाँ पे ये फील्ड में अच्छा कर सकते हैं। आ, वैसे सर्जन भी अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि मंगल तीसरे घर में बैठा और पांचवें घर, तो एजुकेशन अगर कहीं स्पोर्ट्स या आर्मी रिलेटेड या मेडिसिन रिलेटेड जहाँ पे सर्जरी वगैरह ब्लड रिलेटेड काम हो तो कर सकते हैं। और शनि भी तीसरे घर का मालिक है, तीसरे घर में बैठा है दसवें घर का मालिक होके और आठवें घर का मालिक होके, तो कल्ट नॉलेज या कहीं ना कहीं लिटिगेशन या डीप स्टडीज़ को दिखाता है शनि यहाँ पे। तो कम्युनिकेशन में डीप स्टडीज़ में कहीं ना कहीं जाते हैं तो लिटिगेशन और ऐसी चीज़ों में प्रॉपर्टीज़ वगैरह में, प्रॉपर्टीज़ तो नहीं, प्रॉपर्टीज़ में स्टडी लेकिन दिखा रहा है प्रॉपर्टीज़ में भी सक्सेस मिल सकता है, लेकिन ये काम कर सकते हैं ये लोग। तो एडवोकेसी वगैरह में जा सकते हैं और चार्टर्ड अकाउंटेंसी में भी जा सकते हैं, लेकिन मून डाउन है तो मून का उपाय करिएगा, ठीक है। तो ये मेरा दूसरा रीडिंग था अक्षित के लिए। अब ये मैं तीसरी रीडिंग कर रहा हूँ, ये सा, साई रमा, रमैया का है। ये साई रमैया की एज 22 है। आ, आप लोगों को कंफ्यूजन हो तो पहली वाली जो रीडिंग मैंने करी वो ऐश्वर्या की करी है, जिनका मोबाइल नंबर लास्ट 406 है, और मैंने अक्षित की करी है दूसरी रीडिंग। इनका तो अक्षित का तो पता चल जाएगा, मैंने नंबर यहाँ नहीं लिखा गलती से। आप तीसरी रीडिंग जो है साई रमैया की है। साई रमैया आपकी लास्ट मोबाइल नंबर में 185 है, तो ये आपका रीडिंग है, 22 प्लस है आपकी एज। आपके दो सवाल थे कि foreignsettlement होगी या एंड marriage योग है कि नहीं है, फॉरेन में काम मिलेगा या और फॉरेन में सेटलमेंट होगी कि नहीं। 22 साल की हो यार, ठीक है, चलो, आ, लेकिन सवाल अच्छा है, ऐसा नहीं है, आ, लेकिन अभी से इतना टेंशन नहीं लेना चाहिए कि foreignsettlement, कोशिश पूरी करती रहो, मिलने के चांसेस हो सकते हैं। चलो लगन के हिसाब से बात कर लेते हैं, ठीक है। एजुकेशन के लिए तो लोग जाते ही हैं ना, तो जॉब भी के लिए भी जाते हैं, तो ठीक है, इस एज में ऐसा कुछ नहीं है। बट अगर अभी अगर कुछ प्रॉब्लम हो भी तो फ्यूचर में ज़रूर मिल जाएगी। आ, मैं, मैं कोशिश करते रहना चाहिए इंसान को मतलब। लेकिन यहाँ पे अभी रीडिंग कर लेते हैं। चलिए, आपका कैंसर लगन है आ, रमैया, आ, और आपका कैंसर लगन में मून आपके आय के घर में जाके बैठा, मतलब इलेवेंथ हाउस में जाके बैठा है। लगन का मालिक इलेवेंथ हाउस में जाके बैठा है, गुरु भी इलेवेंथ हाउस में जाके बैठा है और शनि भी ग्यारह घर में जाके बैठा है। और ये शनि आपको देखा जाए तो सेवन्थ और एट्थ हाउस का मालिक है, मतलब मैरिज पार्टनरशिप का मालिक होके इलेवेंथ हाउस में बैठा है। और गुरु आपका, शुक्र आपका सेवन्थ हाउस में बैठा है, शादी के घर में बैठा है, और दसवें दसवें नंबर शनि के घर में बैठा है, अच्छा बैठा हुआ है, ठीक है। और शुक्र किस चीज़ का मालिक है? शुक्र मालिक है सेकेंड हाउस का और इलेवेंथ हाउस का। तो शादी के रिलेटेड अगर बात कर रही हो तो अभी चाहे समय हो ना हो शादी का, लेकिन शादी जब भी होगी योग बहुत अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लगन के हिसाब से शादी में कोई प्रॉब्लम मुझे तो नहीं दिखाई देती, ठीक है। जब करना चाहो तब कर सकती हो, और कहीं ना कहीं लव मैरिज कर, कर सकती हो, और कहीं ना कहीं ये भी हो सकता है अपनी पसंद की शादी करोगी और किसी ऐसे इंसान से करोगी जो स्टेबल माइंड का हो और पैसे वाला हो, और तुम पैसे वाले से ही शादी करोगी, ठीक है, तो ज़रूर कर सकती हो। और एट्थ हाउस का मालिक होकर शनि इलेवेंथ हाउस में बैठा है तो foreignsettlement है, तो किसी फॉरेनर फॉरेनर से भी कर सकती हो शादी, कोई गारंटी नहीं है, या जो फॉरेन में सेटल हो ऐसे उस ऐसे आदमी से शादी कर सकती हो। तो ये है, योग पूरा है, टेंशन मत लो उस चीज़ का, ठीक है।
शादी की टेंशन हो रही है बाईस साल में, चलो ठीक है। हमारी इंडिया में ये सब होता है नहीं, ये सब चीज़ें हो जाती हैं बाईस साल में शादी वादी की टेंशन। चलिए अब foreignsettlement की बात होती है तो बिल्कुल सही बात है, foreignsettlement एट्थ हाउस का ओनर शनि इलेवेंथ हाउस में बैठा है, राहु आपका ट्वेल्थ हाउस में बैठा हुआ है, थर्ड बारहवें घर में बैठा हुआ है और बारहवें घर में नंबर तीन लिखा है, मतलब बुध का मालिक, बुध उसके मालिक हैं। बुध यहाँ पे भाग्य एजुकेशन के घर में पांचवें घर में बैठा हुआ है, सूर्य के साथ बैठा हुआ है, ठीक है। और सूर्य आपका कुटुंब का मालिक एंड फिक्स एसेट का मालिक हुआ, पांचवें स्थान में बैठा है। तो एजुकेशन के थ्रू मेहनत करोगी तो आपको ज़रूर आपको ये फॉरेन का, ये कुंडली के हिसाब से दिखाता है foreignsettlement है, बिल्कुल है, ठीक है। और मंगल भी आपका स्ट्रांग है, मेहनत कर ज़रूर करनी पड़ेगी, मेहनत, मंगल स्ट्रांग है और मंगल यहाँ पे ऐसा स्ट्रांग है जी कि ये नवांश में भी उसी स्थान पे बैठा है जहाँ अभी बैठा हुआ है। तो नवांश में कैसा बैठा हुआ है वो उस चार्ट को देख के बताएंगे, लेकिन यहाँ पे नवांश बुध के घर में बैठा हुआ है, तो एजुकेशन में मेहनत करनी पड़ेगी, एजुकेशन, अपनी एजुकेशन के थ्रू आपको foreignsettlement मिलेगा। देखो राहु बारहवें घर में बैठा हुआ है, बारहवें घर का राहु हमेशा foreignsettlement में मदद ही करता है, इंसान foreignsettlement में अच्छा बेनिफिट देता है, ठीक है। और राहु अगर देखा जाए तो तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है, अगर देखा जाए तो का जो असली कुंडली होती है, एरिस लगन होती है, उस लगन में राहु तीसरे घर में कारक होता है तीसरे नंबर पे। तो यहाँ तीसरे नंबर पे, तीन नंबर पे राहु लिखा है, तो foreignsettlement आप फॉरेन के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अब बात कर लेते हैं दशाओं पे। दशा गुरु की चल रही है, गुरु की दशा दो हज़ार चौ-, गुरु में गुरु ही चल रही है अंतर्दशा में, दो हज़ार चौबीस आठ में खत्म होगी। गुरु की गुरु की में दशा अंतर्दशा में कहीं ना कहीं गुरु गुरु के साथ ही चलता है, थोड़े से प्रॉब्लम्स होंगे, लेकिन ऐसी कोई खास प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि आय के घर में गुरु बैठा और भाग्येश होकर बैठा हुआ है, तो भाग्य का सपोर्ट जरूर मिलेगा। तो यहाँ पे जब गुरु में आपका सूर्य की अंतर्दशा लगेगी उस टाइम पे, जो कि माफ़ कीजिए गुरु में शनि की अंतर्दशा लगेगी जब दो हज़ार सत्ताईस में तीन साल के लिए लगेगी, उस टाइम पे डिले ज़रूर होगा, लेकिन काम ज़रूर, कोशिश ज़रूर कर सकती हो, क्योंकि यहाँ पे गुरु आप शनि के अंतर्दशा में एट्थ हाउस का ओनर होकर शनि, तो कहीं ना कहीं कोई रिलेशनशिप के थ्रू या किसी के आपके खुद की मेहनत के थ्रू कहीं ना कहीं सडन चांसेस बन सकते हैं एट्थ हाउस में शनि की आपको foreignsettlement के लिए। लेकिन आपको अपने एजुकेशन को लेके सीरियस होना पड़ेगा और एजुकेशन में आपको फोकस करके अपना या अपने ऐसी काम के लिए जहाँ पे आपको एजुकेशन से रिलेटेड आपको अपॉर्चुनिटी बने, आप कम मेहनत करते रहिए। मंगल तीसरे घर में बैठा हुआ है, स्ट्रांग बैठा हुआ है, मेहनत करिए अपने एजुकेशन को लेके और अपने प्रोफेशन को, प्रोफेशन को, प्रोफेशन को लेके, तो आपको ज़रूर सक्सेस मिलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। राहु अच्छा बैठा हुआ है ट्वेल्थ हाउस में, शनि पॉजिटिव है, गुरु पॉजिटिव है, भाग्येश का मालिक, नवम का मालिक होगा, आय के घर में बैठा हुआ है, तो ऑब्वियसली इनकम के घर में बैठा हुआ है, तो कहीं ना कहीं ये भी सपोर्टिव है। अभी थोड़ा सा हो सकता है चौबीस तक, चौबीस, सोलह, अगस्त 2024 तक ऊपर नीचे हो, लेकिन अभी भी जाने के चांसेस हैं, ऐसा कुछ नहीं है। कोशिश करोगे तो अभी भी जा सकते हो, लेकिन उसके बाद जब शनि की दशा लग, अंतर्दशा लगेगी गुरु के अंदर, और जब तक गुरु की महादशा लगी हुई है अड़तीस तक, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा मिलेगा, छठे घर का मालिक है गुरु, तो कहीं ना कहीं कैसे ना कैसे तुम कर लोगी, मैनेज कर लोगी, चली जाओगी फॉरेन, कोई दिक्कत नहीं है। अगर देखा जाए तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। अपना बिजनेस या किसी पार्टनर के थ्रू करना के चांसेस बनते हैं, एजुकेशन के थ्रू, पार्टनर के थ्रू और अपनी मेहनत के थ्रू। इन तीन चीज़ों पे फोकस करिएगा foreignsettlement के या फॉरेन जाने के लिए। एजुकेशन, मेहनत, करेज और पार्टनर, बिजनेस, बिजनेस हो सकता है या रिलेशनशिप हो सकता है, या कोई ऐसा रिलेशनशिप जो आपको फॉरेन सेटल कर दे, ठीक है। तो ये रही तीसरी कुंडली साई रमैया, ठीक है। लास्ट कुंडली है, चौथी कुंडली है, निहारिका जी की ये कुंडली है। निहारिका जी आपकी एज, अच्छा समय बाईस तो बोलिए, निहारिका जी की एज थर्टी थ्री है। इनका, इनके साथ, इनके पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स हुई हैं, उसके बाद अब ये इनकी बेटी है एक, उनके साथ ये रहती हैं। निहारिका जी आपका लास्ट मोबाइल नंबर है वन सेवन ज़ीरो। निहारिका जी के दो सवाल है कि गवर्नमेंट जॉब या जॉब, और दूस-, पहला सवाल ये है, दूसरा सवाल है कि घर बनेगा कि नहीं बनेगा। निहारिका जी आपकी कुंडली अगर देखूं तो राहु, सूर्य और शुक्र तीनों ग्यारहवें घर में बैठे हैं, ये पॉजिटिव है, इनकम के हाउस में बैठे हैं, लेकिन शनि के घर में बैठे हैं। लेकिन इसलिए नहीं कह रहा जी कि शनि के घर में कोई प्रॉब्लम है, दिक्कत सिर्फ इस बात की होती है शनि सब कुछ थोड़ा हौले हौले करके देते हैं, धीरे धीरे देते हैं। तो अभी आपकी एज थर्टी थ्री के आसपास है। आ, मैं आपका डेट ऑफ, आपका एज प्रॉपरली नहीं बत, याद नहीं आ रहा है, मैं लिख नहीं पाया यहाँ पे, थर्टी टू प्लस है या थर्टी थ्री प्लस है। अगर मैं अभी ये इसमें यहाँ थोड़ा इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ मैं एक चीज़ बोल देता हूँ आपको जी कि आपका लगन जो है वो पाइसेस है, मतलब जुपिटर इसका ओनर है, और शनि यहाँ पे कंबस्टेड है, टेंथ हाउस में बैठा हुआ है, गुरु के घर में शनि बैठा हुआ है, कर्मेश के घर में शनि बैठा है और बुध के साथ बैठा हुआ है। अगर आप देख सकती हैं तो, तो यहाँ देखिए शनि दसवें घर में बैठा है बुध के साथ, और बुध के साथ कंजंक्शन करेगा, गुरु की दृष्टि है सातवीं सीधी, और शनि और बुध की डायरेक्ट दृष्टि है, दृष्टि पड़ रही है, अगर देख सकती हैं आप तो, ठीक है। तो यहाँ पे एक सवाल आपने पूछा है जी कि गवर्नमेंट जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी। देखिए पहला, दूसरे को पहले उठा लेते हैं हाउस को लेके, चांसेस तो बने पड़े थे, लेकिन आपकी महादशा अभी मून की चल रही है। मून आपके पांचवें घर का मालिक होकर छठे घर पे बैठा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे अपने आपके बच्चे से रिलेटेड आपको कहीं ना कहीं दिक्कत देखनी पड़ी हो उनके हेल्थ को लेके, या कहीं ना कहीं वो होने के चांसेस हैं। इस कारणवश या उसको को लेके आप ज़्यादा कंसर्न रही हैं और इस कारणवश आपका मन भटक रहा है। हालांकि छठे घर का मून को भी डाउन नहीं जाता है, मतलब छठे घर के मून को कोई दोष नहीं लगता है सूर्य और मून को, लेकिन यहाँ पे मून सूर्य के घर में बैठे हैं और यहाँ पे मून अच्छी जगह बैठे हैं, लेकिन सिक्स थाउजेंड बैठे हैं। तो मैं आपको ये बोलूँगा जी कि अगर आप घर बना, आपका घर बनना था तो या तो आप अभी, अगर अभी आप इंस्टेंटली बनाना चाहती है अपना घर, तो मैं आपको कोशिश एडवाइजरी ये दूंगा जी कि अपने बर्थ प्लेस से थोड़ा सा दूर बना लीजिए, क्योंकि मून यहाँ पे बर्थ प्लेस से दूर ही सेटलमेंट का दिखा रहा है, अभी महादशाओं में चल रहा है। दो हज़ार उनतीस तक अगर आप घर बनाने में कंसर्न ही हैं, घर बन जाए तो दो हज़ार उनतीस तक तो थोड़ा बर्थ प्लेस से दूर बनाने का कोशिश करिए, ठीक है, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। हालांकि समय था जून के महीने तक या अभी एक दो महीने अभी तक समय हो सक, सितंबर तक का समय था दो हज़ार तेईस के। अब शनि का समय चल रहा है, यहाँ दिक्कत यह कि गुरु रेट्रोगेट है, तो गुरु का उपाय करिए, रेट्रोग्रेड गुरु है यहाँ पे, तो तीसरे घर का भी रिजल्ट दे रहे हैं और चौथे घर का भी रिजल्ट, दोनों दो नौ में बैठे हुए हैं, तो इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। तो थोड़ा सा आपको गुरु के उपाय करने पड़ेंगे। और अभी शनि की अंतर्दशा चल रही है, मून की भी मून की महादशा चल रही है, तो मून के भी आपको उपाय करने पड़ेंगे। मून के उपाय आपको अच्छे से करने पड़ेंगे, गाय को फीड करना पड़ेगा, गौ माता को फीड करना पड़ेगा और साइमल्टेनियसली कुछ वाइट चीज़ें डोनेट करनी पड़ेंगी। मंडे के दिन में भोलेनाथ का या पूजा करिए और भोलेनाथ की सेवा करिए, उपवास रखने की कोशिश करिए। साइमल्टेनियसली ये है कि भोलेनाथ की सेवा करिए, मैंने जैसे बोला आ, कोई भी भोलेनाथ की आ, पूजा करिए और शिव तांडव स्तोत्र और महामृत्युंजय का जाप करिए या ओम नमः शिवाय का ही जाप करिए, लेकिन करिए जितना हो सके। अगर कर नहीं सकते तो साउंड रिकॉर्डिंग चला दीजिए घर में और उसके साथ कंसंट्रेट करने का कोशिश करिए, ठीक है। अब बात करते हैं हाउस का। हाउस अभी बनने के रेट्रोग्रेड शनि है, तो शनि के उपाय करना पड़ेगा आपको। जैसे मैं हर बार बोलता हूँ, डॉग फीड करना चाहिए आप लोगों को और डॉग फीड डेली बेसिस पे करिए। दूध पिलाइए कुत्तों को तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मून और शनि के लिए अच्छा रहेगा। शनि यहाँ पे दसवें घर में बैठे हुए हैं, गवर्नमेंट जॉब की जरूर कोशिश कराएंगे और घर भी बनाने की कोशिश करेंगे अभी शनि, और अभी नहीं हुआ तो बुध के समय पर चलेगा। तो दो हज़ार पच्चीस के समय और दो हज़ार छब्बीस तक का समय है आपके पास, अगर आप बनाना चाहें तो बना सकती हैं अपना घर, लेकिन थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि मून यहाँ पर छठे घर में बैठा हुआ है, तो कहीं ना कहीं मन भटक रहा होगा कहीं ना कहीं, ठीक है। अब बात ये आता है गवर्नमेंट जॉब, इसमें भी यही दिक्कत हो रही है। लेकिन एक चीज़ है, आप किसी सर्विस सेक्टर में जॉब करना चाहते हैं, सेवा सर्विस या किसी ऐसे सेक्टर में जहाँ पे सर्विस की रिक्वायरमेंट हो, सेवा की रिक्वायरमेंट हो, ऐसा अगर काम करना चाहती हैं तो आपको ज़रूर यहाँ पे मदद मिलेगी। आप कहीं पे ऐसा ट्राई कर सकती हैं। और कैसे मेडिकल लाइन में अगर आप भी कोशिश कर रही हैं या सर्विस में कोशिश करें या एजुकेशन में कहीं सर्विस दें, टीचिंग वगैरह में कोशिश करें, तो आप ज़रूर करने की आप करने की कोशिश करिए, आपके लिए अच्छा फ़ायदा मिलेगा। शनि अंतर्दशा में आपको गवर्नमेंट, मैं ये नहीं बोलता यहाँ शनि बहुत हाई फाई नौकरी देने की है, लेकिन दे दिलाएगा, लेकिन अगर कोशिश करेंगे तो जॉब ज़रूर मिल सकती है, गवर्नमेंट जॉब अभी, और इसके बाद बुध की दशा में आपको ज़रूर जॉब मिलने के चांसेस बन सकते हैं और आप कोशिश करेंगे तो मिलेगा। यहाँ मून थोड़ी सी दिक्कत दे रहा है, मून के बाद अगर मंगल आ जाए, अगर मैं देखूँ तो दो हज़ार उनतीस के बाद मंगल लग रहा है, वो आपके लिए बहुत ही अच्छा समय होगा। और 35 की उम्र के बाद भी आपके लिए, नहीं 35 की उम्र के बाद भी आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन अभी भी तो वर्क रिलेटेड अच्छा रहेगा। बाकी मंगल जब आएगा आपके लगन में दो हज़ार उनतीस के बाद बहुत ही स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं कि आपका घर बन जाए, क्योंकि दूसरे घर का मालिक और आठ भाग्य का मालिक हो गया, मंगल खुद भाग्य स्थान में बैठा हुआ है, तो आप दो हज़ार उनतीस के बाद बहुत बड़ा घर बना सकते हैं, बहुत अच्छा घर बना सकते हैं। लेकिन तब तक आप अपने आप कोशिश करते रहिए, ऐसा कुछ नहीं है जी की दिक्कत बहुत है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, आपको शनि मंगल, शनि और बुध का उपाय करना पड़ेगा और गुरु के उपाय करने पड़ेगा और मून का उपाय करना पड़ेगा। इन चार प्लैनेट्स का आपको उपाय करना पड़ेगा तो आपको अच्छा है। पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी जीवन में, तो उसकी पैसे की कमी नहीं होनी चाहिए जितना मुझे दिख रहा है। तो आप किसी एजुकेशन सेक्टर में या किसी सर्विस सेक्टर में जॉब पढ़िए, हाई फाई जॉब ना भी मिले तो अभी के लिए अगर जो मिलता है लोअर कैटेगरीज में भी, अगर मतलब जो नीचे की कैटेगरीज होती हैं गवर्नमेंट सेक्टर्स में, उसमें भी अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है तो चली जाइए, आपको ग्रोथ मिलेगा, ठीक है। तो ये थी मेरी रीडिंग निहारिका जी और के लिए, ये मेरी आखिरी रीडिंग थी। आप लोग अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल, यही उम्मीद करता हूँ। अब इसके आगे जो भी रीडिंग होनी है, इसके आगे अगर होगी कोशिश करूँगा करने की, लेकिन चांसेस कम है, तो रिपीट लिख के भेज दीजिएगा। और नए नए वीडियोस जो चीज़ें हैं जो मैं अभी शुरू कर रहा हूँ, अब टॉरस लगन के रिगार्डिंग मैं बात करने की कोशिश करूँगा, तो उसकी वीडियो जितनी जल्दी हो सके उतनी और जल्दी अपडेट करूँगा। तो थैंक यू सो मच, नमस्ते।